हेलो गाइस, आज हम जा रहे हैं परफेक्ट बेसन का लड्डू बनाने और आपको बता दें हम कि ये मेरा बेसन का लड्डू जो है मैं भोग के लिए बना रही हूँ, जो कि मैं teej का व्रत हूँ और हम लोग में चढ़ता है, कुछ भी चढ़ता है मीठा जो कि अन्न हो, जिससे अगले दिन हम लोग को जो प्रसाद होता है ना उसी से हम लोग को व्रत खोलना होता है फ्रेंड्स। तो उसी के लिए हमने बनाया है और बहुत ही मतलब अच्छा बना था प्रसाद ये, क्योंकि सुबह जब मैं प्रसाद पहला मुँह में यही डाला जाता है तो बहुत ही अच्छा बना था। तो बिलीव नहीं कर रही थी मैं, फ़र्स्ट टाइम बनाई थी और इतना अच्छा बना था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए हम लेंगे दो कप बेसन, उसी कप से एक कप चीनी, एक कप घी और वन बाई थ्री कप पानी लेंगे। बस हमें इतना ही सामान चाहिए। सबसे पहले हम तगाड़ बना लेंगे, यानी कि जो भुरभुरा होता है ना चीनी का, वो बनाएंगे हम। तो हम वन बाई थ्री कप पानी लिए हैं और एक कप चीनी डाले हैं। पानी की मात्रा आप एक से दो चम्मच बढ़ा सकते हैं अगर चीनी थोड़ा ज़्यादा कर रखते हैं तो, और अगर चीनी कम यूज करते हैं तो वन बाई थ्री कप पानी बेस्ट है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम बहुत ही लो फ्लेम पे चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे और हाई फ्लेम एकदम नहीं करिएगा, क्योंकि अगर हाई फ्लेम करेंगे तो ये बिगड़ जाएगा और अगर ये बिगड़ा तो पूरा मिठाई बिगड़ जाएगा फ्रेंड्स। तो ये मेरा सेकेंड एक्सपीरियंस है, फर्स्ट एक्सपीरियंस मेरा बिगड़ा था, इसलिए मुझे अच्छे से पता है कि क्या-क्या सावधानियाँ रखनी हैं। तो आप भी ध्यान दीजिए आगे तक। ये देखिए हमारे इस स्टेज में आ गया ना कि पूरा हमारा चीनी जो है मेल्ट हो जाए, और ये चीनी मेल्ट होने के बाद हमारा इस तरीके से वाइट वाइट बनने लगे। तो इसी टाइम पे हम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और लो करने के बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच घी। ये भी ऑप्शनल है, अगर आपको भुरभुरा जो एकदम सॉफ्ट रखना है तो घी डालिएगा, अदरवाइज़ नहीं भी डालेंगे तो चलेगा, बट डाल देंगे तो अच्छा रहेगा। वैसे भी घी तो हमें यूज करना ही है, तो इसलिए डाल ही दीजिएगा। और डालने के बाद गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है। इतने पे ही गैस का फ्लेम ऑन मत रखिएगा, वरना आपका चा-, जो ये तगाड़ बना रहा है ना वो पूरा ख़राब हो जाएगा। तो गैस का फ्लेम आप बंद कर दीजिएगा जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए और कुछ इस तरीके से ठीक हो जाए तो। और गैस का फ्लेम लो क-, बंद करके, सॉरी लो नहीं बंद करना है, बंद करने के बाद इसे कंटिन्यू चलाना है, इसे छोड़ना नहीं है फ्रेंड्स। और इसको तब तक चलाना है जब तक ये ठंडा ना हो जाए। और देखिए चलाते चलाते हमारा कुछ इस फॉर्म में ये हो जाएगा। मैं भी पहले आश्चर्य करती ये कैसे होगा कैसे होगा, ऐसे कैसे हो सकता है, बट जब हम बनाए ना एक बार तो मेरा बिगड़ा, पहली बार जब बनाई मैं, फिर सेकेंड बार जब मैं बनाई तो बहुत ही अच्छा बना है, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए इस फॉर्म में हमारा बन गया है तगाड़ और ये अभी भी गर्म है, इसलिए ऐसा है। जैसे जैसे ठंडा होगा ना वैसे ही परफेक्ट एकदम भुरभुरा होते जाएगा फ्रेंड्स। तो अब इतना गर्म है कि इसको मैं हाथ से लगभग छू सकती हूँ, तो मैं इसको लास्ट में हाथ से मैश करूँगी, अच्छे से मिक्स करूँगी। अगर आप छोड़ देंगे इसको ना तो ये थक्का सा जम जाएगा, एकदम पत्थर जैसा हो जाएगा। तो अगर, अगर ऐसा हो जाता है आपसे मिस्टेक से तो इसको आप ना अच्छे से, आ, किसी चीज़ से कूट करके इसको चलनी से चाल करके यूज कर लीजिएगा। पीसिएगा नहीं ग्राइंडर में, अगर आप ग्राइंडर में पीसेंगे तो फिर से एकदम उसी फॉर्म में आ जाएगा, पाउडर फॉर्म में। तो हमको पाउडर फॉर्म नहीं चाहिए, हमें हल्का भुरभुरा चीनी चाहिए फ्रेंड्स। तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान दीजिएगा। और ये देखिए कितना अच्छा मतलब घी डालने से, घी डालते हुए का वीडियो हमें नहीं दिखा पाई हूँ, लग रहा है उसे मैं हट गया है वीडियो, पर घी मैं डाली हूँ एक चम्मच इसमें। और घी डालने का ही कमाल है कि हमारा ये इतना अच्छा मतलब मिक्स हो रहा है बढ़िया से, और मतलब जल्दी से वो पत्थर जैसा बन नहीं रहा है।
नहीं तो अगर घी नहीं डालते ना तो ये एकदम मतलब हार्ड हो जाता, इतना सॉफ्ट नहीं रहता। भुरभुरा भी है हमारा ये और सॉफ्ट भी है तो इससे हमारा हार्ड होने का टेंशन नहीं है। चलिए फ्रेंड्स सेकेंड स्टेप स्टार्ट करते हैं। तो मेरा तगाड़ उधर रेडी हो गया। अब सेकेंड स्टेप में हम लेंगे घी। तो घी हम एक बार में सारा नहीं डालेंगे, चार से पाँच चम्मच हम घी बचा कर रख लिए हैं, बाकी घी इसमें हम डाल दिए हैं। और इसमें हम डाले हैं दो कप
बेसन डाल दे रहे हैं दो कप। और बेसन को डालने के बाद इसे हम अच्छे से भुनेंगे। तब तक से भुनेंगे जब तक से कि हमारा ये बेसन जो है खुद से पूरा घी ना रिलीज़ कर दे। मतलब कि आप प्रोसेस देख सकते हैं कि अभी हम बेसन डाले हैं तो हमारा घी जो है पूरा बेसन सोख लिया है, मतलब अभी घी वैसा नहीं दिख रहा है। बट इसको जब हम भुनेंगे और अच्छे से जब हमारा ये बेसन भुन जाएगा ना तो आप देखिएगा कि पूरा घी ये बेसन छोड़ देगा। तो इसको हम लो फ्लेम पे ही भुनेंगे, हाई फ्लेम करने की कोशिश नहीं करिएगा, नहीं तो बिगड़ना फिक्स है। जितना अच्छा लो फ्लेम पे बनेगा उतना अच्छा हाई फ्लेम पे नहीं बनेगा फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे हमारा बेसन भुन रहा है वैसे वैसे घी भी रिलीज़ कर रहा है। और हम जो चार से पाँच चम्मच घी बचा के रखे हुए थे ना, उसमें से एक दो चम्मच बीच में हम डाल देंगे अगर मुझे कम लगेगा तो। जैसे कि अभी हम एक चम्मच डाले थे, एक चम्मच और डालेंगे। बस इतना ही घी यूज कर रहे हैं, उतने में हमारे लड्डू बन के रेडी हो जाएगा। बाकी घी हमारा लास्ट में बच गया है, वो आपको दिखाऊंगी मैं। तो ये देख सकते हैं कि जैसे जैसे हमारा बेसन भून रहा है वैसे कितना अच्छा हमारा ये घी को रिलीज़ कर रहा है। और ये थोड़ा सा दरदरा टेक्सचर भी इसका दिख रहा है अपने आप, आप देख सकते हैं ये भुनने का कमाल है। तो बेसन को जितना लो फ्लेम पे भुनेंगे उतना अच्छा हमारा ये बनकर रेडी होगा। और इसको आप चाहें तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं। और इसका कलर अगर आपको बहुत हल्का चाहिए तो आप बेसन को बहुत ज़्यादा नहीं भुनिएगा, जब हल्का सोना लगे ना महक से ही तो आप उतार दीजिएगा, उतने पे जान जाएगा कि आपका बेसन भुन चुका है। तो मेरा अभी थोड़ा डार्क दिख रहा था क्योंकि लाइट अचानक से कट गई थी, इसलिए दोबारा लाइट आया फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं कलर येलो है अभी। और इसमें हम लास्ट में जब हमारी अच्छे से तेल रिलीज़ कर देगा तो इसमें हम डालेंगे ठंडा पानी, छींट मारेंगे ठंडे पानी का। छींट मारने से देखिए कैसे हमारा अलग अलग दरदरा टाइप का हो जाएगा अच्छे से बेसन। और एक से दो बार ही हम छींटे मारेंगे। फर्स्ट टाइम में बहुत अच्छा हमारा होता है, उसमें बबल्स आते हैं मतलब छींटे मारने के बाद। और सेकेंड बार और थोड़ा सा डालूँगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही डालूँगी। फर्स्ट टाइम में जितना अच्छा रिस्पॉन्स था, सेकेंड में उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं था। तो देख सकते हैं आप। और इसको भी हम छींटे मार के पानी का दो बार और बहुत अच्छे से इसको हम नहीं भूनेंगे। लो फ्लेम पे ही भूनेगा, बहुत तेज़ गैस का फ्लेम नहीं करिएगा वरना आपका लड्डू बिगड़ना फिक्स है अगर बहुत हाई फ्लेम करेंगे तो। एक बार मेरे साथ फर्स्ट टाइम ये गलती हो चुका है, इसलिए मैं आपको समझा रही हूँ और सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊँगी जो कि मैंने सेकेंड टाइम नहीं किया है और मेरा परफेक्ट लड्डू, बहुत टेस्टी लड्डू बन के रेडी हुआ है। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, पानी डालने के बाद भी हम बेसन को थोड़ा सा भूनेंगे क्योंकि उसमें हमारा मॉइस्चर थोड़ा सा आ जाता है और पानी है तो उसको थोड़ा सा भुनेंगे तो अच्छा सा हमारा लड्डू बनेगा। और काफ़ी दिनों तक, दो महीना तक भी अगर इसको आप एयर टाइट कंटेनर में ठंडा होने के बाद बंद करके रख देंगे ना तो ख़राब नहीं होगा, दो महीना तक आराम से चलता है ये। अब ये देखिए हमारे उतने ही लेवल पे हमारा ये बेसन का जो था रेडी हो गया है और ये हम इसको पूरा ठंडा कर लिए हैं। और हमारा जब बेसन पूरी तरह से ठंडा हो गया ना तो हम जो खा, वो तगाड़ जो होता है ना चीनी वाला जो हम बना कर रखे थे, जो आपको दिखाए थे थोड़ी देर पहले, उसको हमने इस पर लास्ट में ऐड किया है और वो भी हमारा ठंडा हो गया है, बेसन भी हमारा ठंडा हो गया है। इस कंसिस्टेंसी तक ठंडा है जितना कि हम हाथ से टच कर सकते थे। पहले हम पलटे से अच्छे से इसको मिला लेंगे और जब हमारी अच्छे से मिल जाएगा स्पैचुला से तो इसके बाद इसे हम हाथ से थोड़ा सा अच्छे से मिलाएँगे। तो अभी फ्रेंड्स थोड़ा सा ज़्यादा ही गर्म है तो मुझसे गर्म नहीं बर्दाश्त होता थोड़ा भी तो मेरे लिए थोड़ा ज़्यादा है। एक मिनट के लिए और इसे हल्का सा चलाते हुए ठंडा हम कर लेंगे और जब हमारा हल्का गुनगुना होगा ना मतलब गर्म, तब इसके लड्डू हम बनाएँगे फ्रेंड्स। तो गर्म में ही लड्डू बनाएगा, बहुत अच्छा बनता है। मतलब बहुत गर्म नहीं, इतना गर्म कि हमारा हाथ जो है उसको बर्दाश्त कर सके। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब मेरा हाथ इसे बर्दाश्त कर ले रहा है। तो अब इस इस स्टेज पर हम लड्डू बनाना शुरू करेंगे और हम लड्डू बनाएँगे वन बाई वन। तो लड्डू बनाने का प्रोसेस ये है कि आप हाथ में पहले लेके अच्छे से लड्डू को दबा लीजिए। अगर आप एक्सपर्ट हैं तो दोनों हाथ में लेके दबाइए और अगर आप एक्सपर्ट नहीं हो तो एक हाथ में ही रख करके दूसरे हाथ से दबा करके अच्छे से बना सकते हैं आप। तो इस तरीके से आप लड्डू बनाइए। देखिए पहला स्टेप मेरा फर्स्ट लड्डू बनकर तैयार हो गया है गणपति बप्पा के लिए और मैंने ये teej के दिन बनाया था स्पेशली लड्डू। teej के दिन जिस दिन मैं व्रत थी उसी दिन मैं ये लड्डू बनाई हूँ। तो ये लड्डू मेरा पार्वती जी और शंकर जी को चढ़ा था भोग, तो उसका भी मैं वीडियो आगे दिखाऊंगी आपको। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने सारे लड्डू को बनाए हैं। ऐसे वन बाई वन करके ना लड्डू बनाएंगे। और दूसरा स्टेप ये भी है लड्डू को देखिए, तो लड्डू हमारा बन जाता है ना, तो उसको हम हाथ पे जो भी ऐसे ऐसे घुमाए ना, जैसे अभी फिर से आपको दिखाते हैं, रुक जाइए। पहले तो ऐसे हम गोला कर लिए जैसे कर रहे हैं दबा दबा के, और दबाने के बाद हमारा अच्छे से लड्डू दब जाए तो उसके बाद एक हाथ पे से ऐसे लें हल्के हाथ से, और उसे दबाना नहीं है, फोर्स नहीं करना है, केवल हमें उसे घुमाना है। कैसे, जैसे ये देखिए अभी हम घुमा रहे हैं, तो इस तरीके से घुमाएंगे तो बहुत अच्छा लड्डू हमारा बनता है और लड्डू में हमारा शाइनिंग आता है। मतलब लड्डू में हम जो घी यूज किए रहते हैं ना, वो हमारा अच्छे से मतलब ऊपर आता है और उससे हमारा लड्डू बहुत शाइनिंग भी देता है और बहुत अच्छा बन के रेडी भी होता है, है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितना अच्छा लड्डू हमारा बन के रेडी हो रहा है। वन बाई वन करके सारा लड्डू ऐसे ही हम बना लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स। तो आप कमेंट करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज़ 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 कमेंट ज़रूर करिएगा। और अगर वीडियो नए हैं, आप मेरे चैनल पर नए हैं, वीडियो पहली बार आप देख रहे हैं तो ज़रूर ज़रूर लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अभी तक से आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और ये देख सकते हैं फाइनली हमने दोनों हाथों से लड्डू बनाना शुरू कर दिया। तो लड्डू बनाने में तो एक्सपर्ट नहीं थी, अभी फ़िलहाल हुई हूँ, पर है फिर भी देखिए कितना अच्छा लड्डू मेरा बन रहा है। इतने अच्छे तरीके से हमने बनाना इसको शुरू किया कि मतलब दोनों हाथ से भी लड्डू हमारे बहुत आसानी तरीके से बन जा रहे हैं और बहुत ही टेस्टी लड्डू बन के तैयार हुआ था। हम लोग का तो पारण इसी से किया जाता है, मतलब teej के व्रत के अगले दिन अलग अलग जगह पर अलग अलग तरीका है कि कभी किसी से सत्तू से पारण होता है, कहीं कुछ। पर हमारे यहाँ होता है ना कि जो चीज़ teej के दिन हम मीठा बनाते हैं ना, जो अन्न, उसी से हम लोग का अगले दिन पारण होता है। तो हमने सोचा कि क्यों ना लड्डू ही बना लेते हैं, तो हमने लड्डू ही बनाया है teej वाले दिन, ताकि अगले दिन इसी से पारण करें। तो अचानक से मेरे दिमाग में आइडिया आया तो हमने बनाया।
और सबसे बड़ी बात है कि बहुत अच्छा मतलब वो प्रसाद जो बनाए थे पार्वती जी शंकर जी के लिए, इतना अच्छा ये मतलब बना था ना लड्डू कि हम आपको बता नहीं सकते कितना टेस्टी था। और पारन तो मतलब समझ सकते हैं आपके दिन भर बिना पानी पिए रहो, बिना कुछ खाए रहो और अगले दिन जब मुँह में कुछ जाता और लड्डू जाए, वो भी शुद्ध घर के घी का लड्डू, वाह क्या टेस्ट था। <laughs> बता नहीं सकते teej के अगले दिन क्या मेरा मतलब मज़ा आ गया था एकदम से। तो देखिए दोनों हाथों से हम कितने अच्छे से लड्डू बना रहे हैं और ये हमारा बहुत ही अच्छा गोला गोला बन के रेडी होता है और रेडी हुआ था। ये हम दो कप बेसन लिए थे और दो कप बेसन में हमारे इतने लड्डू बन के रेडी हुए हैं फ्रेंड। तो फाइनली हमारा ये लास्ट लड्डू आ गया और इसे भी हम अच्छे से बना लेंगे और हमारे जितने बचे हुए हैं इसमें सारे हम उसमें ले लेंगे। लगभग हमारे बहुत छोटे साइज़ के लड्डू नहीं बने हैं, देख सकते हैं आप, थोड़े मतलब अच्छे परफेक्ट साइज़ के लड्डू हैं हमारे। लड्डू हमारे परफेक्ट साइज़ के बने हुए हैं। अगर आपको एक ही मेजरमेंट चाहिए तो आप कोई एक कटोरी ले लीजिएगा और उसी कटोरी से सारे स्टफिंग को भर भर के नाप लीजिएगा। उसी साइज़ के अगर आप लड्डू बनाएंगे तो आपके सारे लड्डू एक साइज़ के बनेंगे। हम तो अंदाज से ऐसे हाथ से बना लिए हैं, बट आपको अगर एकदम परफेक्ट साइज़ का चाहिए तो आप कोई एक स्पून ले लीजिएगा या फिर कोई छोटी कटोरी ले लीजिएगा, उसी से मेजर करके सारे साइज़ को एक जैसा बना लीजिएगा फ्रेंड्स। और लास्ट में कोई भी ड्राई फ्रूट्स, काजू, बादाम, पिस्ता, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो उसको आप उससे गार्निश कर लीजिएगा। और ये देख सकते हैं लास्ट में हमारे इतने घी बच ही गया है जितना घी हम लिए थे बनाने के लिए। तो दो कप हम बेसन लिए थे तो एक कप घी लिए थे और एक कप ही चीनी लिए थे फ्रेंड्स। और उतने से हम बनाए हैं, थोड़ा सा पानी लिए थे जो कि आप दिखाए हैं हम स्टार्टिंग में। और फाइनली ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, teej के दिन हमने भगवान जी को भोग लगाया लड्डू का और अगले दिन मैंने पारण किया इसी से, तो बहुत ही अच्छा बन के रेडी हुआ था मेरा लड्डू। और प्लीज़ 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 अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स, शेयर करिएगा, अपना ढेर सारा प्यार दीजिएगा और कमेंट करिएगा कि आपको मेरा वीडियो ये कैसा लगा और आपको नेक्स्ट वीडियो स्वीट डिश में क्या चाहिए वो भी कमेंट करेंगे तो मैं ट्राई करूँगी। Bye bye.